Hello friends, welcome to my channel GRAVYgalli. आज मैं बनाने जा रही हूँ chilli potatoes. तो चलिए करते हैं झटपट से इसकी तैयारी।
फ्रेंड्स, chilli potatoes बनाने के लिए मैंने ये जो है छः पटैटो ले लिए हैं। आलूओं को मैंने अच्छे से धो के, छील के और फिर इनको इस तरह से काट लिया है जैसे हम फ्रेंच फ्राइज़ काटते हैं। और नमक डाल के मैंने इनको उबलने के लिए रख दिया है। उबाल आने के बाद मैंने इनको सिर्फ पाँच मिनट के लिए उबाला है और अब मैं इसको छन्नी में निकालने जा रही हूँ। साथ ही मैंने कर ली है तैयारी। शिमला मिर्च और प्याज मैंने कट करके रख लिए हैं।
फ्रेंड्स, यहाँ मैंने आलूओं को छन्नी में निकाल लिया था और अब एक बड़े बोल में डाल दिया है इनको। यहाँ मैंने वन फोर कप मैदा ली है और वन फोर्थ कप ही हम कॉर्नफ्लावर लेंगे, जिसको अरारोट बोलते हैं, कॉर्न स्टार्च जो होता है। और एक चम्मच मैं लूँगी यहाँ पे नमक और आधा चम्मच लूँगी मैं यहाँ पे काली मिर्च पाउडर। आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं इसको, ज़्यादा या कम। साथ ही मैंने थोड़ा सा रेड चिली पाउडर भी लिया है, ये मैंने एक चम्मच लिया है। आप चाहें तो इसमें कुटी हुई लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं और इसको अच्छे से मिला लें, कोट हो जाए सारा जो हमारा ये पाउडर है, जितने भी हमारे ये हमने डाले हैं पाउडर, कोट हो जाएगा। और अब इसको एक एक करके तेल में डालिएगा, एक साथ तीन चार उठा के मत डालिएगा, एक एक डालेंगे तो ये अच्छे क्रिस्पी बनेंगे। और ये आंच मैंने मीडियम रखी हुई है, हाई पे बिल्कुल भी मत बनाइएगा, क्योंकि हाई पे बनाएंगे तो ये सॉगी हो जाएंगे, क्रंची और क्रिस्पी नहीं बनेंगे। हमें इसी तरह से सारे तल के बाहर निकाल लेने हैं, दो बार नहीं तलेंगे, एक ही बार में तल के फाइनल कर लेंगे धीमी आंच पे। यहाँ मैं टू टेबल स्पून के करीब लहसुन चॉप कर रही हूँ। हमें गार्लिक थोड़ा इसमें ज़्यादा चाहिए क्योंकि गार्लिक इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। और अब मैंने यहाँ एक कढ़ाई ले ली है और इसमें डाल लिया है रिफाइंड तेल और इसमें मैं सारे लहसुन डाल दूँगी और इनको हल्के ब्राउन होने तक पकाऊंगी। आपको लहसुन को बर्न नहीं करना है, सिर्फ आपको हल्की आंच पे इनको लाइट ब्राउन कर लेना है। और अब साथ ही मैं जो कटी हुई प्याज है वो भी ऐड कर दूंगी इसमें। ये देखिए लहसुन ब्राउन हो चुका है, यहाँ मैंने प्याज ऐड कर दी है और थोड़ा सा सौटे करेंगे हम प्याज को। अब इसमें मैंने एक चम्मच तिल डाल दिए हैं, थोड़ा सा रोस्ट हो जाएंगे। और ये देखिए ये मैं तिल ऐड कर रही हूँ, एक डेढ़ चम्मच के करीब मैंने तिल डाले हैं, सेसमी सीड, और बाकी के हम बाद में ऊपर से भी गार्निश करेंगे। और अब मैं इसमें हरी मिर्ची डाल रही हूँ, जैसा कि ये आप सभी को पता है कि chilli potatoes हैं तो chilli डालना ज़रूरी है।
लेकिन ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ, लेकिन आप पक्का तीखा बनाएं इसको, इसको फीका बिल्कुल भी ना रखें, मज़ा नहीं आएगा। अब इसमें मैंने शिमला मिर्च ऐड कर दी है। ये सारे काम हम हाई फ्लेम पे ही करेंगे, बस थोड़ी देर हम इसको सौटे करेंगे। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी सोया सॉस। उसको पहले अच्छे से शेक कर लीजिएगा, थोड़ा सा नीचे जम जाती है तो उसका फ्लेवर कम आता है। और ये मैंने डाल दी है दो बड़े चम्मच के करीब सोया सॉस और इसको थोड़ा सा पका लेंगे। मैं इसमें दो से तीन बड़े चम्मच के करीब डाल रही हूँ रेड चिली सॉस, जो काफ़ी अच्छी तीखी होती है और इसी से ही मज़ा आएगा। और अब हम इसको थोड़ी देर पका लेंगे। इसमें मैं एक चम्मच के अराउंड विनेगर ऐड करूँगी और आप भी थोड़ा कम ही डालिएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा खट्टे अच्छे नहीं लगते। वैसे खट्टे को बैलेंस करने के लिए आप टोमेटो केचप डाल सकते हैं और साथ ही थोड़ी चीनी डाल सकते हैं। यहाँ मैंने ब्लैक पेपर ऐड कर दिया है, थोड़ा सा क्रश्ड मेरे पास रखा हुआ था तो मैंने वही डाल दिया, आप ब्लैक पेपर यूज़ कर सकते हैं। साथ ही मैं इसमें सब्जियों के लायक डाल रही हूँ नमक। और इस एक ये मैंने स्लरी बना ली है एक चम्मच कॉर्नफ्लावर लेके और इसको मैंने पानी में घोल लिया है और अभी एक कटोरी पानी मैं और ऐड कर रही हूँ इसमें। इसको अच्छे से इसी तरह से चलाते हुए लगातार चलाएं, नहीं तो ये लम्स पड़ जाएंगे इसमें। और अब हम इसमें कर देंगे ऐड ये जो हमने फ्राई किए थे आलू, ये फ्राई किए हुए आलू मैं इसमें ऐड कर दूँगी। आप इसमें दो बड़े चम्मच टमाटो केचप या फिर एक चम्मच शुगर ज़रूर ऐड कीजिएगा। मेरे बच्चों को पसंद नहीं है थोड़ा इसमें मीठा, बट आप ज़रूर डालिएगा। ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे chilli potatoes बन के तैयार हैं। और अगर आपको इनको honey chilli potato बनाना है तो आप इसमें हनी ऐड कर दीजिए टोमेटो केचप या शुगर की जगह। ये मैंने झटपट से बना के और सर्व कर दिए हैं। फ्रेंड्स, आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। Thanks for watching.